Hey guys, welcome back to Rajni classes. और आज की इस वीडियो में हम करने वाले most important topic manufacturing industries. और गाइस, manufacturing industries से रिलेटेड आपको इसमें बहुत सारा मटेरियल मिलने वाला है। और इस वीडियो में हमने प्रेजेंट डाटा भी, जो ऑल इंडस्ट्रीज से रिलेटेड प्रेजेंट डाटा भी प्रोवाइड करवाया है। इससे वीडियो थोड़ी लंबी है तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए अब हम बिना टाइम वेस्ट करिए करते हैं अपनी वीडियो को स्टार्ट।
Manufacturing industries, तो सबसे पहले हम यहाँ देखना है मैन्युफैक्चरिंग क्या होता है और इंडस्ट्रीज़ का मीनिंग क्या है। तो मैन्युफैक्चरिंग क्या है? रॉ मटेरियल से वैल्यूएबल गुड्स प्रिपेयर करना ही मैन्युफैक्चरिंग है। कि जो भी हमारे डेली यूजेज की जो थिंग्स हैं उनको बनाया जाता है तो उसको क्या कहते हैं? मैन्युफैक्चर करना। तो मैन्युफैक्चरिंग में सिर्फ टू यूनिट्स पे हम ज़्यादा फोकस करते हैं, मशीन्स और लेबर। कि मशीन होती हैं और लेबर वर्क जहाँ पे करती हैं, मशीनों से लेबर फोर्स करवाती हैं और जो भी प्रोडक्ट तैयार करते हैं तो वो मैन्युफैक्चरिंग में आ गया। और जो इंडस्ट्रीज़ ये वर्क करती हैं वो कौन सी होती है? Manufacturing industries. इसको हम और अच्छे से कैसे समझ सकते हैं इस एग्जाम्पल से कि कॉटन से कपड़ा बनाना। अब कॉटन यहाँ पे क्या है? एक रॉ मटेरियल है और कपड़ा क्या है? वैल्यूएबल कमोडिटी है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो प्रोडक्ट प्रिपेयरिंग का जो वर्क है वही manufacturing industries में होता है। लेसन में आगे बढ़ने से पहले manufacturing industries से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जिनको समझना ज़रूरी है, क्योंकि जैसे जैसे हम लेसन में जाएंगे तो हमें वही वर्ड मिलते जाएंगे तो हमें उसको अच्छे से समझने में थोड़ी हेल्प हो जाएगी। तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं प्राइमरी इंडस्ट्रीज़। प्राइमरी इंडस्ट्रीज़ वो इंडस्ट्रीज़ होती है जो नेचर द्वारा प्रोवाइड किए गए मटेरियल्स को इकट्ठा करने का जो काम करती हैं। जैसे भी अब इसमें हम देख सकते हैं कि माइनिंग और फिशिंग। माइनिंग में क्या होता है कि जैसे आयरन और कोल को कलेक्ट किया जाता है। क्यों? क्योंकि उनसे वैल्यूएबल गुड्स प्रिपेयर कर रहे हैं। ऐसे ही फिशिंग में है। फिशिंग में क्या कर रहे हैं कि मछली को पकड़ कर इकट्ठा कर रहे हैं। अब उससे क्या होगा कि जैसे फूड प्रोडक्ट्स बनाएंगे, ऑयल्स बनाते हैं और दवाइयाँ बनाई जाती हैं। तो ये सभी जैसे फिशिंग और माइनिंग के जो भी, यानी कि हमने बताया कि रॉ मटेरियल के कलेक्शन का वर्क ही प्राइमरी इंडस्ट्रीज़ में है। नेक्स्ट हम देखते हैं सेकेंडरी इंडस्ट्रीज़। सेकेंडरी इंडस्ट्रीज़ वो इंडस्ट्रीज़ होती हैं जो रॉ मटेरियल, कौन सा रॉ मटेरियल? जो प्राइमरी इंडस्ट्री से हमने कलेक्ट किया था उसको ह्यूमन बींग्स के लिए और वैल्यूएबल थिंग्स प्रिपेयर कर देती है उसी रॉ मटेरियल से। वो हमारी सेकेंडरी इंडस्ट्रीज़ में होता है वो वर्क। जैसे हम देख सकते हैं यहाँ पे sugar mills, cotton mills etcetera. अब कॉटन क्या है, एक एग्रीकल्चर पॉइंट से हमने कलेक्ट किया और प्राइमरी इंडस्ट्रीज़ में उस कलेक्शन से कॉटन से कपड़ा बना दिया मशीनों के द्वारा। तो ये सभी क्या है, सेकेंडरी इंडस्ट्रीज़ में आ जाएगा। नेक्स्ट अगर हम इसमें आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं बेसिक और की इंडस्ट्रीज़। बेसिक और की इंडस्ट्रीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज़ होती हैं। क्यों? क्योंकि सभी इंडस्ट्रीज जितनी भी हैं वो इन्हीं पे आधारित होती हैं। जैसे iron and steel industry हो गया, हैवी मशीन मेकिंग, अ, जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं वो सभी हमारी बेसिक और की इंडस्ट्रीज़ में आती हैं। हैवी मशीन यानी कि मशीनें बनाने की जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं, अब जैसे बड़ी मशीनें बनेंगी वो अदर इंडस्ट्रीज़ में काम आएंगी, तो हम इसको क्या बता सकते हैं कि बेसिक और की इंडस्ट्रीज़ हैं ये।
नेक्स्ट हम डिस्कस करें कंज्यूमर इंडस्ट्रीज़। कंज्यूमर इंडस्ट्रीज़ वो इंडस्ट्रीज़ होती हैं जो गुड्स की प्रोडक्शन, मेनली जो मेन पॉइंट होता है उनकी प्रोडक्शन करने का वो क्या होता है कि जो ह्यूमन बींग्स की जो डेली यूजेज को जो थिंग्स हैं उनको प्रिपेयर करना। जैसे हम इसमें बता सकते हैं मॉडर्न बेकरीज हो गई, दिल्ली मिल्क स्कीम, यानी कि वो क्या कर रही हैं कि जो डेली यूजेज में जो थिंग्स आ रही हैं उनको प्रिपेयर कर रही हैं, हम उनको क्या कह सकते हैं, कंज्यूमर इंडस्ट्रीज़। अब इनमें और हो सकती हैं कौन कौन सी, जैसे फूड प्रोडक्शन हो गया, पैकेज्ड गुड्स हो गए, clothing, automobile and electronic goods. तो जो भी इस टाइप की आती है वो हमारी सभी किस में आएंगी, कंज्यूमर इंडस्ट्रीज़ में। नेक्स्ट आती हैं public sector industries. Public sector industries में वो इंडस्ट्रीज़ होती हैं जिनकी ऑनरशिप, यानी कि ऑनरशिप बेस्ड होती हैं ये। तो ऑनरशिप की जो स्कीम होती है वो किससे होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के किसी एजेंसी के थ्रू करवाई जाती हैं। तो वो कौन सी होती है हमारी public sector industries. For example हम इसमें देख सकते हैं द इंडियन रेलवेज़ और ऑयल इंडिया लिमिटेड, ये सभी क्या कौन सी हैं, दोनों हमने जो एग्जाम्पल बताए हैं वो पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज़ में आती हैं। सिक्स पॉइंट पे हम देखते हैं इसमें टर्शरी इंडस्ट्रीज़, यानी कि टर्शरी इंडस्ट्रीज़ कौन सी होती है, वो एक सर्विस सेक्टर ही होती हैं, यानी कि इस इंडस्ट्री में एक सर्विस सेक्टर होता है, अलग-अलग सर्विसेज जुड़ी होती हैं, वो सभी हमारी टर्शरी इंडस्ट्रीज़ कहलाती हैं। अब इसमें हम क्या उन कौन सी बता सकते हैं, business, financial institutions, schools, hotels and transport, ये सभी किस में आती हैं, टर्शरी इंडस्ट्रीज़ में। अब मेनली हमें यहाँ पे क्या समझना है, हमने देखी प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी जो इंडस्ट्रीज़ देखी। तो प्राइमरी इंडस्ट्रीज़ में हमने क्या बात की थी कि रॉ मटेरियल का कलेक्शन होता है। उसके बाद सेकेंडरी इंडस्ट्रीज़ में क्या करते हैं कि जो रॉ मटेरियल था उससे प्रोडक्ट बनाया गया, बाद में उसको सप्लाई करना। तो हम इसको डिवाइड कर सकते हैं, यानी कि कॉटन क्या है, प्राइमरी इंडस्ट्री में आ गया कि हमने उसको कलेक्ट किया। सेकेंडरी इंडस्ट्री में क्या आ गया कि कॉटन से हमने शर्ट बना दी, और टर्शरी इंडस्ट्री में हमने क्या कर दिया कि शर्ट को अलग-अलग जगह यानी कि अलग-अलग मार्केट में सप्लाई कर दिया। तो सप्लाई करने के लिए हमें क्या ज़रूरत हुई, ट्रांसपोर्ट की नीड हुई। तो ट्रांसपोर्ट हमारा किस में आ गया, टर्शरी इंडस्ट्रीज़ में। तो ऐसे हम इनको बता सकते हैं कि एक दूसरे से जुड़ी हुई भी हैं और इनके वर्क डिवाइडेड के जो हिसाब से हम इनको नेम भी डिवाइड कर देते हैं इनके। तो ये हमने मेनली बात की कि जो टर्म्स आती है, यानी कि हम लेसन में अब आगे अब जो हमें ये वर्ड मिलते जाएंगे, कंज्यूमर इंडस्ट्री आएगी, पर जो पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज आएगी, तो उससे पहले हमने क्या किया कि मेनली इनको थोड़ा थोड़ा करके समझ लिया कि इनका मीनिंग क्या होता है, कि कौन कौन सी इंडस्ट्रीज़ को हम इनमें डिवाइड कर सकते हैं। तो ये कुछ टर्म्स थी जो इन पर हमने डिस्कस कर लिया है। अब पे हम बात करते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग कि मैन्युफैक्चर जो हो रहा है उससे इंपॉर्टेंस क्या क्या है। तो इंडियन इकोनॉमी में मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ को डेवलपमेंट और मेनली जो डेवलपमेंट देखी जाती है वो किसमें, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बैकबोन माना जाता है।
उसके बहुत सारे कारण हैं। क्यों? क्योंकि इसमें ज़्यादा हेल्पफुल हो रही है। तो उसमें से हम कुछ जो मेन पॉइंट है उनको देख लेते हैं कि manufacturing industries ने एग्रीकल्चर को मॉडर्नाइज कर दिया है। जैसा कि अब हम सभी देख भी सकते हैं कि आधुनिकीकरण हो गया है ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे क्या हो रही है कि जो फार्मर्स हैं उनके लिए वो हेल्पफुल बन गई है। क्यों? क्योंकि जो टेक्नोलॉजी ने क्या कर दिया, बड़ी बड़ी मशीनें बनाई गई हैं, उनसे क्या हो रहा है कि जो सबसे पहले जो लेबर फोर्स ज़्यादा लगता था, यानी कि जो काम हाथों से किया जाता था, अब वो किससे होने लग गया, मशीनों से। अलग अलग लेवल की जो मशीनें बन गई, जैसे कंबाइन मशीन का हम इसमें एग्जांपल ले सकते हैं। सेकंड एग्जांपल हम इसमें ले सकते हैं कंप्यूटर बेस्ड जो लेवलर आ गए हैं, यानी कि जो भी इरिगेशन में अब उनसे, हम उनसे क्या हो गया कि ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो रही है। तो इस टाइप के जो भी इरिगेशन के लिए भी अलग अलग टेक्नोलॉजी ने मशीनें बना दी हैं, तो हम उसमें देख सकते हैं वो सब कैसे हुआ कि मैन्युफैक्चर किया गया, कि मशीनें बनाई गई, वो सब वर्क किसमें हुआ, मैन्युफैक्चरिंग में हुआ। और मैन्युफैक्चर होने से ही जो एग्रीकल्चर जो हो रहा था, जो पहले से जो चली आ रही थी, उसको अब मॉडर्नाइज कर दिया गया। अलग अलग बड़ी बड़ी मशीनें आ गई, हम उसका यूज़ करके अच्छे से अच्छे जो ज़्यादा से ज़्यादा हम उनमें क्या कर रहे हैं कि मनी भी ज़्यादा स्पेंड नहीं करना पड़ता और टाइम भी कम लगता है, और जो प्रोडक्शन है वो बढ़ रही है। जीडीपी है जो इरिगेशन सॉरी जो हम देख रहे हैं एग्रीकल्चर की जो जीडीपी पॉइंट था वो भी डे बाय डे इंक्रीज हो रहा है, और जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो बढ़ रहा है। वो सब में एक मतलब मेन पॉइंट में हम देख सकते हैं कि उसमें manufacturing industries का भी एक इम्पोर्टेंट रोल है। सेकंड पॉइंट इसमें आता है manufacturing industries से फिनिश्ड गुड प्रिपेयर किए जा रहे हैं। फिनिश्ड गुड्स का मतलब कि यानी कि जो हम रॉ मटेरियल था, रॉ मटेरियल क्या होगा कि उसकी वैल्यू भी कम होती है, और फिनिश्ड गुड्स यानी कि जो प्रिपेयर कर लिया हमने जो गुड्स, उसकी कीमत भी बढ़ जाती है। तो उसको क्या कर रहे हैं हम कि उसको प्रिपेयर कर रहे हैं हम, अलग-अलग बढ़िया मशीनें मिल गई उनसे, तो फिर हम उनको एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो एक्सपोर्ट जब कर रहे हैं तो फॉरेन ट्रेड हो रहा है, फॉरेन ट्रेड हो रहा है तो जैसे वो बढ़ रहा है तो उससे हमें फॉरेन मनी भी मिल रही है। तो ये भी सिर्फ किससे ही संभव हो पाया, manufacturing industries से। थर्ड पॉइंट में हम बता सकते हैं कि manufacturing industries ने अनएम्प्लॉयमेंट को कम कर दिया है। इससे क्या हो गया, पॉवर्टी भी कम हो गई है। क्यों? क्योंकि लाखों लोगों को रोज़गार मिल रहा है। वो कैसे कि ज़्यादा से ज़्यादा जितनी इंडस्ट्रीज़ सेटअप होगा उतने ही लोगों को ज़्यादा रोज़गार मिलेगा। तो इनसे क्या हो गया, अनएम्प्लॉयमेंट ख़त्म हो गई और उनकी इनकम का लेवल भी बढ़ा है। अगर लोगों की इनकम का लेवल बढ़ रहा है तो उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी डेवलप कर रहा है। तो ये भी जो हम देख सकते हैं manufacturing industries के ही इम्पोर्टेंस हैं। अब हम इसमें बता सकते हैं कि जैसे किसी भी कंट्री की इकोनॉमिक डेवलपमेंट का मेज़रमेंट भी manufacturing industries के द्वारा किया जा सकता है, क्योंकि जितना ज़्यादा मैन्युफैक्चर होगा उतना ही एक्सपोर्ट होगा और नेशनल इकोनॉमी भी डेवलपमेंट आएगा और फॉरेन जो मनी होती है वो भी आएगी। तो हम इसमें ये सभी इम्पोर्टेंस देख रहे हैं। Manufacturing industries द्वारा सेकेंडरी, टर्शरी जो सेक्टर हैं उनमें भी जॉब अवेलेबल हो गई हैं।
जिससे इंडियन, अ, जो एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंसी थी वो कम हो गई, यानी कि जो सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर ही वर्क करते थे अब वो इंडस्ट्रियल वर्क में जा रहे हैं, वहाँ पे वर्क कर रहे हैं, तो जो एग्रीकल्चर पर जो डिपेंडेंसी थी वो थोड़ी कम हो गई है और इकोनॉमिक लेवल भी डेवलप हुआ है। तो ये कुछ मेन मेन पॉइंट थे जो manufacturing industries के इंपॉर्टेंस को शो कर रहे थे, जिनके बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। आगे हम देखते हैं contribution of industries to national economy. किसी भी स्टेट की नेशनल इनकम वहाँ की इंडस्ट्रीज़ पर ही डिपेंड करती है कि जितना ज़्यादा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होता है इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी उतना ही ज़्यादा होता है। कि यहाँ पे हमने पहले भी बात की थी कि इंडस्ट्रियल जो वर्क होता है यानी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रियल जो वर्क है वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट दोनों एक दूसरे के पूरक है, दोनों डिपेंडेंट है एक दूसरे पर। तो इंडिया नेशनल इकोनॉमी की manufacturing industries में जो योगदान को अगर हम देखते हैं तो उसमें हम कुछ पॉइंट देख लेते हैं। जो फर्स्ट पॉइंट हमें इसमें शो कर रहा है कि लास्ट टू डिकेड्स में जीडीपी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में manufacturing industries का जो कंट्रीब्यूशन है, टोटल कंट्रीब्यूशन कितना है यहाँ पे 27%, और उसमें से जो कंट्रीब्यूशन हम किसका देखना है manufacturing industries का, तो वो कितना है 17% है, क्योंकि जो 10% है कंट्रीब्यूशन वो माइनिंग, इलेक्ट्रिसिटी और गैसेस का भी आता है। तो हमें सिर्फ क्या किसका देखना है कि manufacturing industries का। तो 27 टोटल में से हम जो उसका देखते हैं manufacturing industries का, वो है ओनली 17%। अब जो हम आगे देखते हैं कि कुछ मतलब इंडिया को छोड़ के कुछ जो ईस्ट एशियन कंट्रीज है वहाँ की जो मैन्युफैक्चरिंग का जो कंट्रीब्यूशन है टोटल जीडीपी का वो कितना है 25 टू 35% भी है, कि वहाँ पे जो ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहा है, एग्रीकल्चर भी ज़्यादा हो रहा है, जो एक, अ, manufacturing industries हैं उनका कंट्रीब्यूशन ज़्यादा डेवलप कर रहा है। And over the last, uh, decade Indian manufacturing के क्षेत्र में जो 7% की जो, अ, हम इसमें बता सकते हैं कि ग्रोथ रेट कितनी आई है 7%। जो ये ग्रोथ रेट है उसको क्या बताया गया है कि आगे आने वाले टाइम में यानी कि, अ, जो नेक्स्ट 10 ईयर्स आएंगे उनमें कितना हो जाएगा ये बढ़कर 12% तक, यानी कि अपेक्षित किया गया है कि ऐसा माना गया है कि 12% तक ही हो सकती है। मीन्स ऐसा है कि यानी कि डिजर्व किया गया है कि ये पॉइंट्स हमें बताते हैं कि जो इंडियन manufacturing industries का डेवलप हो रहा है, इन पॉइंट से हमें लग रहा है। अ, 2003 का अगर हम डेटा देखा जाता है तो उसमें हम देखते हैं कि ग्रोइंग रेट है वो 9% टू 10% पर एनम, यानी कि प्रति वर्ष कितनी थी 9% से 10% थी। 2019 एंड 20 में अगर टोटल कंट्रीब्यूशन हम manufacturing industries का देखते हैं तो वो था 25.92% और एग्रीकल्चर का था ओनली 20.19%।
एंड manufacturing industries में जो डेटा प्रोवाइड किया जाता है, यानी कि हम बताया जाता है कि इकोनॉमिस्ट अनुमान लगाते हैं कि नेक्स्ट टेन ईयर्स में जो टारगेट है वो अचीव कर सकते हैं, कितना कंट्रीब्यूशन हुआ है, तो ये सभी कहाँ पे होता है, यानी कि वो जो डेटा प्रोवाइड करवाते हैं वो नेशनल मैन्युफैक्चरिंग कम्पिटिटिवनेस काउंसिल है, जिसकी स्थापना कब की गई थी, 2003 में की गई थी। ये सभी जो मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड हैं, जो manufacturing industries का कितना कंट्रीब्यूशन होगा, इस टाइप के जो भी हमें इंफॉर्मेशन मिलती है वो कहाँ से मिलती है, नेशनल मैन्युफैक्चरिंग कम्पिटिटिवनेस काउंसिल से। Next we will discuss about agriculture and industries move hand in hand, यानी कि हम इसमें क्या बता रहे हैं कि दोनों एक साथ चलती हैं, एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रीज़ भी। मीन्स एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रीज़ एक दूसरे के पूरक हैं या डिपेंडेंट हैं। तो यह देखने के लिए हमें क्या देखते हैं, सिर्फ हम टू पॉइंट देखेंगे। तो फर्स्ट पॉइंट हम उसमें देख रहे हैं contribution of industry to agriculture, कि इंडस्ट्री ने एग्रीकल्चर को क्या दिया है वो हम देख लेते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट उसमें हमारा आता है industries provided many tools and equipments, कि बहुत सारे टूल्स और इक्विपमेंट्स और मशीनें जो दी गई हैं उनसे क्या हो रहा है कि फसलों की जो बुआई, कटाई और जो स्टोरेज का जो वर्क था वो बहुत सिंपल हो गया, आसान हो गया वो वर्क। जैसे हम इसमें बता सकते हैं कल्टीवेटर आ गए हैं, कंबाइंड मशीन्स आ गई हैं, तो उन्होंने क्या कर दिया कि जो भी एग्रीकल्चर का जो वर्क था उसको सिंपल कर दिया है। सेकेंड पॉइंट हम इसमें देखते हैं industries provided the farmers many insecticides and pesticides. अब उनसे क्या हो रहा है कि यूजेस कर रहे हैं उनका, तो फसल जो थी और जो फल जो, अ, फार्मर्स ग्रो कर रहे हैं उनसे जो इंसेक्ट नुकसान पहुंचा रहे थे वो कम हो गया है। फर्टिलाइज़र्स का यूज़ कर रहे हैं जिससे क्या होगी प्रोडक्शन ऑफ क्रॉप्स भी बढ़ी है। इरिगेशन पंप्स का यूज़ कर रहे हैं जिससे इरिगेशन, अ, का जो आसान कर दिया है कि सिंचाई अब आसानी से की जा सकती है। तो ये कुछ जो बताए गए हैं कि जो कंट्रोल हुआ है पेस्ट्स के ऊपर, वो मशीनों का यूज़ किया गया है, थ्रेसर आ गए, कंबाइन, कल्टीवेटर्स, इस टाइप की जो बड़ी-बड़ी मशीनें दी, दी गई हैं उनसे क्या कर दिया कि ये इंडस्ट्री ने प्रोवाइड करवाई हैं किसको, एग्रीकल्चर सेक्टर को, और उनसे उनको क्या हेल्प मिली है। अब नेक्स्ट पॉइंट में हम इसमें देखते हैं कि contribution of agriculture to industry, कि अब एग्रीकल्चर का क्या कंट्रीब्यूशन है इंडस्ट्री के लिए। उसमें सबसे पहले हम देखते हैं agro based industries means agriculture based industries depend upon agriculture, कि वो एग्रीकल्चर पर ही डिपेंड करती हैं। किसके लिए, रॉ मटेरियल के लिए। अब रॉ मटेरियल के लिए कैसे, जैसे फूड इंडस्ट्रीज़ हो गई जिनमें हमारी कौन सी आती है, बेकरीज, कॉटन टेक्सटाइल, जूट, शुगर इंडस्ट्रीज़, वो सभी किस पर डिपेंडेंट हैं, यानी कि हम जो व्हीट होता है, राइस, कॉटन और जूट, वो सब किससे मिल रहा है, एग्रीकल्चर कर रहे हैं, वहाँ से उनको हम अवेलेबल हो पा रहा है वो हमको। तो इस टाइप में हम कह सकते हैं कि जो एग्रो बेस्ड जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर पर ही डिपेंडेंट हैं।
सेकंड पॉइंट हम इसमें बता सकते हैं, industries sell their products like irrigation pumps, pipes, plastic pipes, tools, machines, वो सभी किन को बेच रही है, यानी फार्मर्स के लिए। तो समझने का मीनिंग क्या है कि एग्रीकल्चर ही अगर नहीं होगा तो जो इंडस्ट्रीज अपने प्रोडक्ट्स बना रही है वो कहाँ बेचेगी। तो इससे हमें क्या मिल, मतलब हम इसमें क्या समझ सकते हैं, लास्टली हम इसमें समझ सकते हैं कि agriculture gives the boost to the industrial sector, और दोनों एक दूसरे पर डिपेंडेंट हैं और एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट आता है industrial location. Industrial location means किसी भी इंडस्ट्री को सेटअप करने के लिए, यानी कि उसके जो इकोनॉमिकली जो वर्क हैं उनको सेटअप करने के लिए ज्योग्राफिकल साइट्स का सिलेक्शन करना, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि हम इंडस्ट्री को कहीं पे भी सिचुएटेड कर देते हैं। तो इंडस्ट्रीज़ का जब सिचुएशन की जाती है, यानी उनका सेटअप जब किया जाता है, तो वहाँ की ज्योग्राफिकल साइट्स को देखा जाता है। साथ ही साथ जो वहाँ पे हम क्या देखते हैं कि availability of raw material, power, labour, water supply, banking facility, ये सभी जहाँ पे अवेलेबिलिटी होती है, यानी कि अच्छे से जहाँ पर अवेलेबल हो रही हैं, तो कोई भी इंडस्ट्रियलिस्ट होता है वो वहीं पे अपनी इंडस्ट्री को सेटअप करता है। अब इंडस्ट्रियल लोकेशन में जो इन्फ्लुएंस करते हैं वो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। जैसे अभी भी हमने बात की थी कि उनमें हो सकता है raw material, power, market, capital, transport, labour, ये सभी हो सकते हैं। तो इनको अच्छे से हम कैसे समझ सकते हैं कि इनको डिवाइड कर लेते हैं, हम इनको टू पार्ट में डिवाइड करते हैं। तो टू ब्रॉड कैटेगरीज कौन कौन सी है जिनमें हम इनको डिवाइड करते हैं, वो है geographical factors and non geographical factors. अब फर्स्टली आते हैं ज्योग्राफिकल फैक्टर्स। ज्योग्राफिकल फैक्टर्स का मीनिंग अगर हम देखते हैं तो होता है कि the study of the natural features of the earth surface, कि हमें वहाँ पे नेचुरल फीचर्स देखने हैं किसके, अर्थ सरफेस के, जिसमें क्या क्या शामिल होते हैं, टोपोग्राफी, क्लाइमेट, सोइल, वेजिटेशन, ये सभी किसमें आते हैं, ज्योग्राफिकल फैक्टर्स में आते हैं। अब ज्योग्राफिकल फैक्टर्स में जैसे हम आगे बढ़ते हैं, इनके पार्ट को देखते हैं, तो फर्स्ट पार्ट इसमें आता है रॉ मटेरियल्स का। तो manufacturing industries में रॉ मटेरियल्स मोस्ट इम्पोर्टेंट होते हैं, क्योंकि इंडस्ट्रीज जिनमें रॉ मटेरियल्स की ज़रूरत ज़्यादा होती है हमेशा वहीं लोकेटेड होती हैं जहाँ पे रॉ मटेरियल्स की सप्लाई अच्छे से ही हो सकती है। और वो इंडस्ट्रीज जिनमें हैवी और बल्कि रॉ मटेरियल की ज़्यादा ज़रूरत होती है वो हमेशा ही रॉ मटेरियल के सप्लाई करने वाले स्थान के आसपास ही लोकेट की जाती हैं। जैसे iron and steel industry, cement industry, कि जिस टाइप का रॉ मटेरियल जहाँ पर मिलता है उसकी प्रोडक्शन करने वाली इंडस्ट्रीज़ भी वहीं मिलती हैं। जैसे हम बता सकते हैं जूट मिल्स कहाँ मिलते हैं, वेस्ट बंगाल में, क्योंकि जूट का प्रोडक्शन वहाँ पे सबसे ज़्यादा होता है। ऐसी शुगर मिल्स हैं जो सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, उत्तर प्रदेश में सेटअप की जाती है। क्यों? क्योंकि शुगर मिल्स के लिए क्या ज़रूरी है, रॉ मटेरियल के रूप में शुगर केन, और वो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कहाँ होती है, उत्तर प्रदेश में ही होती है। नेक्स्ट हम इसमें डिस्कस कर सकते हैं कि कॉटन मिल्स जो कि महाराष्ट्र और गुजरात में सबसे ज़्यादा मिलती हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे कॉटन की प्रोडक्शन ज़्यादा होती है।
अगर नेक्स्ट एग्जांपल हम इसमें लेते हैं तो वो होता है iron and steel industry का, जिसमें या यानी कि हम इसमें बता सकते हैं सबसे ज़्यादा ज़रूरत किसकी होती है, कोल एंड आयरन ओर की होती है। रॉ मटेरियल के रूप में हम क्या यूज़ करते हैं, कोल और आयरन ओर यूज़ होता है उसमें। तो यदि manufacturing industries हैं और वो वहीं मिलती हैं जहाँ पे कोल और आयरन ओर मिलता है, क्योंकि रॉ मटेरियल के रूप में इनका वज़न बहुत ज़्यादा होता है। और मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस मीन्स जब iron and steel जब इनसे बनाया जाता है तो वज़न क्या हो जाता है, घट जाता है। तो यहाँ पर समझना यही है कि हैवी रॉ मटेरियल की ज़रूरत वाली इंडस्ट्रीज़ जहाँ पर रॉ मटेरियल्स अवेलेबल होता है वहीं पर सिचुएटेड होती हैं। जैसे हम इसमें एग्जांपल ले सकते हैं जमशेदपुर इन झारखंड, जो Tata Iron and Steel plant है वो जमशेदपुर में लगाया गया क्योंकि वहाँ पर आयरन ओर और कोल फील्ड्स ज़्यादा अवेलेबल हैं। और अदर जो स्टील प्लांट्स हैं वहाँ भी कहाँ पे मिलती हैं ज़्यादातर, कोल फील्ड्स के नियर ही मिलती हैं। जैसे हम बता सकते हैं इसमें बोकारो झारखंड और दुर्गापुर वेस्ट बंगाल में, भद्रावती कर्नाटका में। तो क्यों मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोल फील्ड्स ज़्यादा हैं। और भिलाई और राउरकेला के मिलते हैं जो कहाँ पे आयरन ओर के जो सोर्सेज के नज़दीक ही हैं। रॉ मटेरियल्स के बाद सेकंड नंबर पे यहाँ पे आता है पावर। तो रॉ मटेरियल्स की तरह ही पावर भी इंडस्ट्रीज लोकेशन के लिए इम्पोर्टेंट है। And the important sources of power are coal, mineral oil and hydro electricity. And mostly industries की लोकेशन वहीं मिलती है जहाँ पर रेगुलर पावर सप्लाई होती है और पावर वहाँ पे आसानी से मिल सकती है। जैसे iron and steel industry Jamshedpur में है, क्योंकि आयरन और स्टील इंडस्ट्रीज़ के लिए पावर के रूप में क्या ज़रूरत होती है, कोल की। और कोल सबसे ज़्यादा कोल फील्ड्स कहाँ पे मिलते हैं, जमशेदपुर झारखंड में। तभी जो सेटअप किया गया iron and steel industry का वो कहाँ है, जमशेदपुर में। एक एग्जांपल हम यहाँ पे ले सकते हैं न्यू एल्यूमिनियम प्रोड्यूसिंग यूनिट का, जो सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, कोबरा छत्तीसगढ़ और रेणुकूट उत्तर प्रदेश में है, क्योंकि एल्यूमिनियम इंडस्ट्रीज़ के लिए हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर की ज़्यादा ज़रूरत होती है और ये यहाँ पे अच्छे से अवेलेबल हो जाती है। तभी जो, अ, कोबरा और रेणुकूट है वो एल्यूमिनियम प्रोडक्शन के लिए लगाई गई यूनिट है। नेक्स्ट इसमें हम बता सकते हैं कॉपर स्मेल्टिंग प्लांट, जो कि खेतरी राजस्थान में है। अब इसको राजस्थान में सेटअप करने के दोनों ही पॉइंट यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो कॉपर ओर है वो भी खेतरी में सबसे ज़्यादा मिलता है राजस्थान में और रॉ मटेरियल के रूप में, और पावर की ज़्यादा ज़रूरत होती है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर की ज़रूरत होती है, तो वो भी यहाँ पे अच्छे से अवेलेबल हो रही है, इसलिए कॉपर स्मेल्टिंग प्लांट को राजस्थान में लगाया गया है।
पावर के बाद थर्ड पॉइंट आता है लेबर। इंडस्ट्रीज़ में वर्कर्स की रिक्वायरमेंट होती है और लेबर सप्लाई भी इम्पोर्टेंट होती है कि किसी भी इंडस्ट्रीज़ के लोकेशन के लिए सभी फैक्टर्स का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, जिनमें लेबर भी एक पार्ट है। तो जैसे जैसे वर्क होता है, यानी कि हम देख सकते हैं जैसे कंज्यूमर इंडस्ट्रीज़ हैं या एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ के लिए लार्ज नंबर्स ऑफ वर्कर्स की रिक्वायरमेंट होती है और ज्वेलरी मेकिंग एंड क्लोथिंग में स्किलफुल लेबर्स की ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो इसी तरह लेबर सप्लाई को टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। फर्स्ट आता है उसमें जैसे workers in large numbers are require and second people with skill and technical expertise are needed. कि दोनों को अलग-अलग पार्ट में डिवाइड कर लिया कि किसी काम के लिए तो ज़्यादा लेबर की ज़रूरत होती है और कोई वर्क ऐसा होता है जिसमें ज़्यादा स्किलफुल लेबर की नीड होती है। और भारत जैसे देश में जहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा है तो वहाँ पे लेबर आसानी से मिल जाती है, जिनमें जो, अ, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ हैं या कंज्यूमर इंडस्ट्रीज़ हैं उनके लिए भी पॉपुलेशन ज़्यादा होने के कारण लेबर्स आसानी से सप्लाई हो जाती है और स्किलफुल वर्कर्स भी अवेलेबल हो जाते हैं। फोर्थ पॉइंट यहाँ पे आता है ट्रांसपोर्ट। मेनली ट्रांसपोर्ट के थ्री टाइप्स होते हैं, air, water and land transport. तो किसी भी इंडस्ट्री के रॉ मटेरियल तथा जो फिनिश्ड गुड्स है उसकी सप्लाई के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत जो होती है वो ट्रांसपोर्ट की होती है। तो लैंड ट्रांसपोर्ट और वाटर ट्रांसपोर्ट ज़्यादा अवेलेबिलिटी मिलती है, यानी कि इनका ज़्यादा यूजेस किया जाता है क्योंकि एयर ट्रांसपोर्ट से ये सस्ते होते हैं। और इंडिया में रेलवेज़ के डेवलपमेंट के बाद जो पोर्ट टाउन्स थे और जो hinterland, hinterland means port town के इनसाइड के जो प्लेस थे, यानी वो प्लेसेस जो पोर्ट, अ, लैंड से कनेक्टिविटी रखते हैं और उनके अंदर जो सिचुएटेड है, तो उनको रेलवेज़ ने क्या कर दिया, कनेक्ट कर दिया है। तभी तो हम देख रहे हैं कि बहुत सारी जो इंडस्ट्रीज़ है वो कोलकाता, मुंबई और चेन्नई के मतलब इनसाइड में भी हैं और उनके चारों तरफ भी सिचुएटेड हैं। और किसी भी मेन इंडस्ट्रीज़ के लिए रेल जो भी मतलब हम देख रहे हैं कि मेन इंडस्ट्रीज जितनी भी है ना वो रेलवेज से ज़्यादा कनेक्टेड है, क्योंकि रेलवेज जो लैंड ट्रांसपोर्ट में भी सबसे चीप मोड मानी जाती है और ट्रांसपोर्ट करती हैं किसी भी प्रोडक्शन के लिए, रॉ मटेरियल के लिए भी ज़्यादा अवेलेबल हैं, अच्छे से सप्लाई करती हैं और फिनिश्ड गुड्स को भी जल्दी से मतलब, अ, सप्लाई कर सकती हैं, मार्केट तक अवेलेबिलिटी ज़्यादा है इनकी। तो, अ, अब हम देख रहे हैं कि जो ट्रांसपोर्ट है वो भी एक मेन रोल प्ले करता है फैक्टर्स में। नेक्स्ट इसमें फिफ्थ पॉइंट आता है market. Market is the soul of all industries. अब हम इसको सोल क्यों कह रहे हैं ऑल इंडस्ट्रीज़ की, क्योंकि जब तक फिनिश्ड प्रोडक्ट को मार्केट तक नहीं पहुंचता, कि जब तक उसको पहुंचाया नहीं जाएगा मार्केट तक, तो मैन्युफैक्चरिंग का मीन्स जो प्रोडक्ट बनाया गया है, प्रोडक्ट प्रिपेयर किया गया है, वो करना ही बेकार है। तो इसलिए कहा गया है कि मार्केट का नज़दीक होना और भी ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि इससे ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट कम लगती है और कंज्यूमर्स तक थिंग्स जो अवेलेबिलिटी है वो चीपर रेट में हो जाती है। तो इसलिए मार्केट की अवेलेबिलिटी किसी भी इंडस्ट्री के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है।
नेक्स्ट हम इसमें बात करते हैं सिक्स्थ पॉइंट पर आता है cheap land and water. Cheap land क्यों? क्योंकि फैक्ट्री को बनाने के लिए लार्ज एरिया ऑफ लैंड की रिक्वायरमेंट होती है, तभी तो ज़्यादातर जो इंडस्ट्रीज़ है वो रूरल एरियाज़ में लगाई जाती हैं अर्बन एरियाज़ की बजाय। तो वो and, uh, water is another requirement for all industries. तभी हम देखते हैं कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो रिवर्स, कैनल्स और लेक्स के आसपास लगाई जाती हैं। क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रीज़ के लिए वाटर अवेलेबल होना ज़्यादा ज़रूरी है। वाटर की अवेलेबिलिटी जितनी ज़्यादा होगी, जितनी सप्लाई वाटर की होगी तो कॉस्ट भी कम ही लगती है। तो वाटर अवेलेबिलिटी होना ज़्यादा ज़रूरी फैक्ट्रीज़ के लिए भी। और iron and steel industry, textile industry और केमिकल इंडस्ट्री के प्रॉपर वर्क के लिए ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। तभी हम देखते हैं कि बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ और फैक्ट्रियाँ नदियों के किनारे पर लगाई जाती हैं। यहाँ पर हम एग्जाम्पल ले सकते हैं गंगा नदी का कि गंगा नदी के किनारे पर 764 फैक्ट्रीज एस्टेब्लिश की गई हैं, जिनमें से लेदर फैक्ट्रीज हैं 444, केमिकल इंडस्ट्रीज हैं 27, शुगर मिल्स हैं 67 और लिकर इंडस्ट्रीज हैं 33, टेक्सटाइल एंड कलर इंडस्ट्रीज हैं 63, पेपर मेकिंग यानी कि पेपर के लिए जो पल्प, अ, रेडी किया जाता है उस टाइप की इंडस्ट्रीज़ हैं 67, फूड इंडस्ट्रीज़ हैं 22। इस एग्जाम्पल से हमें यही समझ आता है कि इंडस्ट्रीज़ की लोकेशन में वाटर अवेलेबिलिटी का इम्पोर्टेंट रोल होता है। ज्योग्राफिकल फैक्टर्स के बाद आते हैं non geographical factors. Non geographical factors में economic, political, historical, social factors आते हैं कि जो हमारी मॉडर्न इंडस्ट्रीज़ को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं, जिसमें सबसे पहले हम देख लेते हैं capital. Modern industries capital intensive होती हैं, मीन्स कि पूंजी प्रधान होती है, कि उनमें मनी की ज़्यादा ज़रूरत होती है, जिसमें हम बता सकते हैं कि कैपिटल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और जो ह्यूज एंड बिग अमाउंट के इन्वेस्टमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। तो जो कैपिटलिस्ट यानी कि जिनके पास big amount of money available है, सभी अर्बन एरियाज में रहते हैं। तभी तो हम देखते हैं कि all big cities like Mumbai, Kolkata, New Delhi and Chennai are big industrial centres. तो ये हमने बात की कैपिटल की। सेकंड पॉइंट इसमें आता है इंडस्ट्रियल पॉलिसीज, कि इंडस्ट्रियल की जो पॉलिसी क्या-क्या होती है। एक डेमोक्रेटिक स्टेट लाइक इंडिया में जो इंडस्ट्रीज लोकेशन के सिलेक्शन का जो डिसीजन होता है ना, वहाँ की गवर्नमेंट पॉलिसी और पब्लिक की डिमांड पर ही डिपेंड करता है। बट ये ज़रूरी नहीं होता कि हर बार ऐसा ही होता है कि इंडस्ट्रियल लोकेशन हमेशा गवर्नमेंट पॉलिसीज और पब्लिक डिमांड को भी फॉलो नहीं करता। क्यों? क्योंकि हम देखते हैं कि जो बैकवर्ड एरियाज भी हैं वहाँ पे भी हमें इंडस्ट्रीज मिलती हैं। जैसे यहाँ पे हम देख सकते हैं the Bhilai steel plant in Chhattisgarh and the Rourkela iron and steel plant in Odisha, यानी कि इनका सेटअप वहाँ पे किया गया है बैकवर्ड एरियाज में। तो इनका सेटअप वहाँ पे क्यों किया जाता है कि महत्वपूर्ण लक्ष्यों को ध्यान में रखकर इन एरियाज में इंडस्ट्रियलाइजेशन की शुरुआत की गई।
और यह निर्णय देश के जो पिछड़े हुए शेड्यूल्ड ट्राइब्स एरियाज हैं उनके डेवलपमेंट के लिए लिया गया था। आज भी हम देख रहे हैं कि भारत सरकार, अ, जो बैकवर्ड एरियाज हैं वहाँ पर उद्योग धंधे जितने भी हैं, यानी कि इंडस्ट्रियल के जो चल रहे हैं ना, उसको बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित कर रहे हैं और वहाँ पे मनी इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हैं। अलग बढ़िया बढ़िया जो प्रोजेक्ट्स लेके आ रही है गवर्नमेंट वहाँ पे सेटअप करने के लिए। नॉर्मली हम क्या देख रहे हैं कि इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ के स्टार्ट होने के साथ साथ ही अर्बनाइजेशन भी स्टार्ट हो रहा है। Sometimes industries are located in cities और near cities. Thus industrialization and urbanization go hand in hand, कि दोनों साथ साथ चल रहे हैं कि अर्बनाइजेशन भी हो रहा है और इंडस्ट्रियलाइजेशन भी हो रहा है। एंड सिटीज़ इंडस्ट्रीज़ को मार्केट के साथ साथ अदर सर्विसेज भी प्रोवाइड करवाते हैं। जैसे कौन कौन सी सर्विसेज हो सकती हैं वो banking, insurance, transport, labour, consultant and financial advice. Urban centres के द्वारा जो भी ये इस टाइप की जो प्रोवाइड की जाती है ना, जो भी फैसिलिटीज़, उनके एडवांटेजेस के कारण बहुत सी जो इंडस्ट्रीज वो अर्बन सेंटर्स के जो आसपास ही सेंट्रलाइजेशन हो जाता है उनके, कि वो किसी भी अर्बन सेंटर के आसपास ही सिचुएटेड की जाती है, केंद्रित की जाती है, हम कह सकते हैं उसको। तो इस टाइप में जब भी वो एक जगह पर यानी कि अर्बन सेंटर्स के आसपास ही जब केंद्रित होने लग जाती हैं तो उसको क्या कहा जाता है, एग्लोमरेशन इकोनॉमीज, जो कि धीरे-धीरे बड़ी हो जाती हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं ideal location of an industry, कि किसी भी इंडस्ट्री के एस्टेब्लिशमेंट के लिए जो लोकेशन है कि आइडल लोकेशन है या नहीं है, वो हम कैसे डिसाइड करेंगे। तो उसके लिए जो फोकस किया जाता है वो फोर पॉइंट्स पर किया जाता है, जिसमें फर्स्ट पॉइंट आता है cost of obtaining raw materials at site, कि किसी भी स्थान पर जहाँ पर हमें इंडस्ट्री लगानी है वहाँ पर जो रॉ मटेरियल्स हमें अवेलेबल हो रहा है यानी प्राप्त हो रहा है उसको किस रेट में मिल रहा है, उसकी कॉस्ट क्या है, सबसे पहले हम ये देखते हैं। सेकंड पॉइंट इसमें आता है cost of production at site, कि उस जगह पर जो, अ, उत्पादन हो रहा है यानी कि जो प्रोडक्शन है उसकी क्या कॉस्ट है। मीन्स ये है कि जो भी प्रोडक्ट तैयार किया जा रहा है उसमें कितनी लागत लग रही है, ये देखना भी सेकंड पॉइंट में आता है। थर्ड पॉइंट बताता है कि प्रोडक्शन के डिस्ट्रीब्यूशन की कॉस्ट कितनी है, कि जो उत्पादन हमने तैयार किया है उसको मतलब डिस्ट्रीब्यूट करने में कितनी कॉस्ट लग रही है, ये थर्ड पॉइंट पे आता है। फोर्थ पॉइंट पे इसमें आता है decision to locate factory at site, कि उस स्थान पर जो भी हमें इंडस्ट्री लगानी है उसको जो एस्टेब्लिश करना है उसका निर्णय क्या लिया गया है, कि डिसीजन क्या लेना है, वो हमारा फोर्थ पॉइंट होता है। कि जब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जब फोर्थ पॉइंट पर फोकस किया जाता है तो जब ये सभी चीज़ें अवेलेबल हो जाती है तो वो किसी भी इंडस्ट्री के एक आइडल लोकेशन को शो करती हैं। नॉन ज्योग्राफिकल फैक्टर्स में थर्ड पॉइंट आता है इंडस्ट्रियल इनर्शिया।
इंडस्ट्रियल इनर्शिया एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें किसी भी इंडस्ट्री के सेटअप के लिए जो सेटअप करने के लिए जो ज़रूरी होते हैं, यानी कि रॉ मटेरियल, पावर, जो उसके बेसिक फैक्टर्स होते हैं वो वहीं पे मिलते हैं, वहाँ पे ही उस इंडस्ट्री को सिचुएट किया जाता है। बट कुछ टाइम के बाद कि वो बेसिक फैक्टर्स जो हैं वो मिलना वहाँ पे बंद हो जाते हैं। उसके कारण हो सकते हैं जैसे कच्चा माल है वो नहीं मिल रहा या ऊर्जा का कोई संकट आ गया है, लेकिन फिर भी वो फैक्ट्री वहीं पे रहती है, उसका कहीं पे भी ट्रांसप्लांटेशन नहीं किया जाता। तो उस सिचुएशन को क्या कहा जाता है? इंडस्ट्रियल इनर्शिया। इसमें हम एग्जाम्पल ले सकते हैं जैसे lock industry at Aligarh and beedi industry at Jabalpur. Next इसमें आता है बैंकिंग फैसिलिटीज़। किसी भी इंडस्ट्रीज़ के एस्टेब्लिशमेंट और उसके रेगुलर वर्क के लिए डेली एक्सचेंजिंग मनी की ज़रूरत होती है, उसकी संख्या होती है करोड़ों रुपए में। तो जो भी बैंकिंग फैसिलिटीज़ के द्वारा ही संभव होती है, इसलिए इंडस्ट्रीज़ को वहीं पर सिचुएट की जाती है जहाँ पर अच्छी बैंकिंग फैसिलिटी अवेलेबल होती है। इसमें आगे हम देख लेते हैं इंश्योरेंस, कि इंडस्ट्रीज़ के एस्टेब्लिशमेंट में इंश्योरेंस भी इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि मशीन के डैमेज और वर्कर्स के एक्सीडेंट या डेथ के डर से उनकी सुरक्षा के लिए इंश्योरेंस ज़रूरी है। और कोई भी कैपिटलिस्ट अपना पैसा इंश्योरेंस फैसिलिटीज़ की सिक्योरिटी के साथ ही लगाना चाहता है, इसलिए बैंकिंग फैसिलिटी और इंश्योरेंस की ज़रूरत होती है। इसके बाद हम देख रहे हैं इंडस्ट्री और मार्केट के लिंकेज, कि किसी भी इंडस्ट्री और मार्केट के बीच में क्या संबंध होता है। जैसा कि हमने फर्स्टली भी बात की थी कि कोई भी इंडस्ट्री है उसके लिए मार्केट क्या वर्क करती है, एक सोल का वर्क करती है, कि बिना मार्केट कोई भी इंडस्ट्री चाहे कैसी भी हो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। तो उनके दोनों के बीच के संबंध को सबसे पहले हम देखते हैं इन पॉइंट से। तो सबसे पहला पॉइंट आता है इसमें इनपुट्स का, कि किसी भी प्रोडक्ट को तैयार करने के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है इनपुट के रूप में वो क्या होता है, रॉ मटेरियल्स और उसके कंपोनेंट पार्ट्स। और प्रोडक्शन के फैक्टर्स के लिए अगर हम देखें तो उसमें होते हैं labour, land, capital, infrastructure etcetera. अब ये हो गए इनपुट। अब इनके लिए क्या ज़रूरत पड़ेगी कि हमें इन इनपुट्स को ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत होगी कि इनको फैक्ट्री तक ले जाना है। फैक्ट्री में अब इनका प्रोडक्शन हो गई, यानी कि रॉ मटेरियल से प्रोडक्ट को तैयार कर लिया गया। अब उस आउटपुट तैयार हो गया, हमारे पास क्या मिल गया, आउटपुट एक प्रोडक्ट्स के रूप में। अब उस आउटपुट को हमें क्या करना है, फिर ट्रांसपोर्ट की नीड होगी और उसको मार्केट तक पहुंचाने के लिए। तो मार्केट में अगर वो जाएगा कोई भी प्रोडक्ट तो हमें क्या होगा, मनी अर्न होगी। तो फिर बाद में हम इसमें सर्कुलेशन क्या देखते हैं कि वही मनी घूम कर वापस इनपुट्स में आ जाती है, कि हम जो पैसा अर्न किया है, किसी भी जो इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं, जो पैसा उनको मार्केट से मिलता है, फिर वो वापस उसी इनपुट्स के लिए लगाते हैं कि रॉ मटेरियल्स और उसके कंपोनेंट्स के लिए। तो ये हम देख रहे हैं इंडस्ट्री और मार्केट के, यानी कि एक दूसरे पर डिपेंडेंट है, इनके बीच में जो सर्कुलेशन और इनका संबंध दिखाया गया है। करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज, यानी कि अलग-अलग इंडस्ट्रीज को हम इसमें समझेंगे। यहाँ पे हम देखेंगे कि किसी भी प्रोडक्ट के द्वारा यह हम कैसे पता करें कि ये किस इंडस्ट्री का पार्ट है, तो उसके लिए हमें क्या करना है, क्लासिफिकेशन को देखना है। तो इसके लिए सिंपली क्या कर सकते हैं कि आपके पास जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं जो डेली लाइफ में आप यूज़ करते हैं, तो उनकी एक लिस्ट बनाएंगे, जैसे टूथपेस्ट, इलेक्ट्रिक बल्ब्स।
Vegetable oils, cement, petrol, medicines, automobiles etcetera. और यदि हम इन्हीं पर्टिकुलर क्राइटेरियन के बेसिस पर इंडस्ट्रीज़ को समझेंगे ना, तो मैन्युफैक्चरिंग को आसानी से क्लासीफाई कर सकते हैं कि कौन-कौन सी इंडस्ट्रीज़ हैं। तो सबसे पहले जब हम क्लासीफाई करते हैं तो फर्स्टली हमारे आती है एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री, जिसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस कर लिया था कि जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड होती हैं वो कौन सी होती हैं, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज होती हैं। सेकंड इसमें आती है मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज। ये वो इंडस्ट्रीज होती हैं जो माइनिंग के द्वारा प्राप्त प्रोडक्ट्स को रॉ मटेरियल के रूप में प्रयोग करती हैं। जैसे इसमें हो सकते हैं cement industry, aluminium, machine tools, ये सभी हमारे किस में आती है, मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज में। नेक्स्ट आती है मेन रोल के अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन कि किसी भी इंडस्ट्री में मेन रोल कौन कौन सा होता है। जैसे बेसिक और की इंडस्ट्रीज़ की हम बात करते हैं तो ये मेन रोल का वर्क करती हैं ना, तो इसीलिए ये इंडस्ट्रीज़ को हम क्या कहते हैं, बेसिक इंडस्ट्रीज़। ये वो इंडस्ट्रीज़ होती हैं जो प्रोडक्ट मिलता है उसको अदर इंडस्ट्रीज़ के लिए रॉ मटेरियल के रूप में काम करते हैं वो। तो वो उनमें हमने पहले भी डिस्कशन किया था कि iron and steel industry हो सकती हैं, कॉपर स्मेल्टिंग इंडस्ट्रीज़ हैं, एल्यूमिनियम स्मेल्टिंग इंडस्ट्रीज़ हैं, वो सभी बेसिक और की इंडस्ट्रीज़ में आती हैं। नेक्स्ट हमारे आती है कंज्यूमर इंडस्ट्रीज़। वो भी हमने पहले डिस्कस कर लिया था कि कंज्यूमर इंडस्ट्रीज़ में जो भी प्रोडक्ट होता है ना, वो कंज्यूमर्स उसको डायरेक्ट यूज़ करते हैं, उसमें किसी का भी और अदर इंडस्ट्रीज़ में उसकी कोई भी वर्क नहीं होता है। जैसे हम इसमें बता सकते हैं sugar, toothpaste, paper, sewing machine, fans, food products, ये सभी किस में आते हैं, कंज्यूमर इंडस्ट्रीज़ में। नेक्स्ट आती हैं on the basis of capital investment कि किसी भी जो इंडस्ट्रीज है उनमें पूंजी कितनी लगी है, उस कैपिटल के इन्वेस्टमेंट के बेस पर हम टू पार्ट में डिवाइड करते हैं, जिनमें फर्स्ट आती है स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज। ये वो इंडस्ट्रीज होती हैं जिनकी सामान्य ज़रूरतों को पूरा करने के लिए लगाया जाता है। ऐसे इनमें कैपिटल इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से कम होता है, यानी कि जिसमें भी इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से कम किया जाएगा वो कौन सी होंगी, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज। जैसे हम इसमें एग्जांपल ले सकते हैं soap making and match box making industries. इसके बाद आती हैं large scale industries. Large scale वो इंडस्ट्रीज होती हैं जिनमें कैपिटल इन्वेस्टमेंट यानी कि जो पैसा लगाया जाता है वो कितना होता है, एक करोड़ से ज़्यादा होता है, तो वो होती है हमारी लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज। जैसे होती है cotton textile and jute industries. इसके आगे आती है on the basis of ownership, कि ओनरशिप बेस पे इंडस्ट्रीज़ को हम कैसे डिवाइड कर सकते हैं। ये भी हमने फर्स्टली डिस्कस कर लिया था कि पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज़ ये वो इंडस्ट्रीज़ होती है जिनका संचालन स्टेट और एजेंसीज के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट इसमें आती है प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज। ये भी हमने डिस्कशन कर लिया था कि जिनका संचालन या तो इंडिविजुअली एक पर्सन के द्वारा किया जाता है या उनके पर्सन्स के ग्रुप के द्वारा किया जाता है, वो कौन सी होती है, प्राइवेट इंडस्ट्रीज होती हैं। जैसे हम इसमें बता सकते हैं TISCO, Bajaj auto मोबाइल्स की जो होती है ऑटो लिमिटेड और डाबर इंडस्ट्रीज़। इससे आगे आती हैं जॉइंट सेक्टर इंडस्ट्रीज़। ये वो इंडस्ट्रीज़ होती हैं जो किसी भी स्टेट की सरकार और प्राइवेट सेक्टर के द्वारा चलाई जाती है, यानी कि उसमें गवर्नमेंट और जो प्राइवेट सेक्टर होता है उसका दोनों का कंट्रीब्यूशन होता है। इसमें जो भी गवर्नमेंट होती है और प्राइवेट सेक्टर होता है, उसमें से प्राइवेट सेक्टर में कोई भी एक पर्सन हो सकता है या फिर एक जो ग्रुप ऑफ पीपल्स का हो सकता है। वो हमारी कौन सी होती हैं? जॉइंट सेक्टर इंडस्ट्रीज। जैसे हम इसमें बता सकते हैं ऑयल इंडिया लिमिटेड। बाद आते हैं कोऑपरेटिव सेक्टर इंडस्ट्रीज। ये वो इंडस्ट्रीज होती है जिनकी ओनरशिप रॉ मटेरियल की जो सप्लाई करने वाले प्रोड्यूसर्स या सप्लायर्स या फिर हम कह सकते हैं वर्कर्स के हाथों में होता है। इसमें क्या होता है कि जो भी प्रोड्यूसर्स होते हैं, वर्कर्स होते हैं, तो दोनों मिलकर साथ में इंडस्ट्रीज़ को सेटअप करते हैं या अलग-अलग कर सकते हैं। तो उनके जो साथ मिलकर यानी कंट्रीब्यूशन से जो कोऑपरेट करके जो उस इंडस्ट्रीज़ को सिचुएट करते हैं, तो उसको हम क्या कह सकते हैं? कोऑपरेटिव सेक्टर इंडस्ट्रीज़। अब इसमें क्या होता है कि जो भी रिसोर्सेज होते हैं इसमें उनका शेयर का जो भी प्रॉफिट्स होते हैं, लॉसेज होते हैं, उनको प्रोपोर्शनली डिवाइड कर लेते हैं, यानी कि उसमें कंट्रीब्यूशन किसका हो सकता है, जो सप्लाई करने वाले प्रोड्यूसर्स थे उनका भी और सप्लायर्स का भी हो सकता है। तो वो होते हैं हमारी कोऑपरेटिव सेक्टर इंडस्ट्रीज़। अब इसमें एग्जाम्पल हम ले सकते हैं sugar industry in Maharashtra, coconut industry in Kerala, Amul industry in Gujarat and IFFCO Indian Farmers Fertilizers Corporation in Kandla. Next आती है on the basis of weight of raw material, कि रॉ मटेरियल्स का वेट क्या है उसके बेसिस पे हम इसमें टू पार्ट में डिवाइड करते हैं, heavy industries and light industries. Heavy industries के बारे में भी हमने पहले डिस्कस कर लिया था। ये वो इंडस्ट्रीज़ होती है जो हैवी रॉ मटेरियल्स का यूज़ करती है तथा जो प्रोडक्शन होती है वो भी हैवी होती है, और इनकी हाई कॉस्ट ऑफ इम्पोर्टेंट जो ट्रांसपोर्ट के लिए भी जो कॉस्ट लगती है वो भी कैसी होती है, हाई कॉस्ट होती है। तो इनको हम कह सकते हैं हैवी इंडस्ट्रीज, जैसे iron and steel industries and sugar industries. Next इसमें आती है लाइट इंडस्ट्रीज, जिनमें लाइट रॉ मटेरियल्स का यूज होता है और प्रोडक्शन भी लाइट होती है, यानी कि लाइट वेट की जो प्रोडक्शन होती है उसको हम कौन सी कहेंगे, लाइट इंडस्ट्रीज, जिनको फीमेल लेबर्स भी आसानी से कर सकती हैं। जैसे हम इसमें बता सकते हैं pen making industries and sewing machine making industries. अब आगे हम डिस्कस करते हैं टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़, क्योंकि ये भी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ का एक पार्ट होती हैं। तो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ में जो टोटल इंडस्ट्रीज़ की जो प्रोडक्शन है उसमें जो कंट्रीब्यूशन होता है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ का वो है 14%। ये सेक्टर 35 मिलियन वर्कर्स को डायरेक्टली एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवा रहा है, जो एग्रीकल्चर के बाद सेकंड लार्जेस्ट सेक्टर है। इससे फॉरेन एक्सचेंजिंग अर्निंग हो रही है जो लगभग 24.6% है।
एंड टोटल जीडीपी में इसका कंट्रीब्यूशन 4% है। ये है value addition in textile industry. अब वैल्यू एडिशन का मीनिंग क्या होता है? The worth added to a product during the production process. Means हम इसमें क्या समझ सकते हैं कि प्रोडक्शन कंपनी ने जो भी इनपुट्स लगाए हैं उनके लिए जो पेड किया है और जो फिनिश्ड गुड यानी कि जो तैयार माल कर लिया है और उसको बेचा है तो उसके लिए जो चार्जेस ले रहे हैं उनके बीच का अंतर जो हम देख रहे हैं, दोनों के बीच का डिफ्रेंशिएशन जो हम निकालते हैं उसको क्या कहते हैं? वैल्यू एडिशन। अब जैसे हम इसमें देख सकते हैं कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री में सबसे पहले आता है फाइबर प्रोडक्शन। फाइबर प्रोडक्शन यानी कि जो रॉ फाइबर होता है वो होता है। उसके बाद प्रोसेस क्या होती है? स्पिनिंग की, कि उसकी धुनाई होती है और उसके बाद वो क्या बन जाता है? यार्न। उसके बाद में यार्न बनने के बाद उसको वीविंग एंड नीटिंग किया जाता है, यानी कि उसके बाद यार्न से वीविंग एंड नीटिंग करके क्या बन जाता है? फैब्रिक, यानी कि हमारा जो कपड़ा है वो तैयार हो जाता है। फैब्रिक बनने के बाद उसमें किया जाता है, अगली जो प्रोसेस होती है वो डाइंग एंड फिनिशिंग की होती है कि जो भी कपड़ा बनाना है अब हम उसको कौन सा कलर देना है और कलर देने के बाद में उसमें उस कपड़े से कौन सा हमें गारमेंट्स बनाना है तो उसकी फिनिशिंग की जाती है। लास्ट जो प्रोसेस होती है वो होती है गारमेंट्स मैन्युफैक्चर की, कि वो जो कपड़ा हमने था उसके हमने कौन सा गारमेंट बनाया, तो लास्टली क्या मिल गया? गारमेंट्स। यहाँ पे हम वैल्यू एडिशन क्या देख रहे हैं कि लास्ट हमें पॉइंट मिल गया गारमेंट्स। अब गारमेंट को क्या कर रही है कि जो भी इंडस्ट्री ने गारमेंट्स को प्रिपेयर किया वो उसको बेचेगी, कितना उससे मतलब अर्न कितना किया वो देखते हैं। और जो भी प्रोसेस यानी फाइबर की प्रोडक्शन के लिए और स्पिनिंग, वीविंग, नीटिंग, डाइंग और फिनिशिंग में जो भी प्रोसेस चली उनमें कितना पैसा खर्च हुआ, और इन दोनों के बीच का जब डिफ्रेंसिएशन देखते हैं तो उसको हम कहेंगे value addition in textile industry. Next आती है cotton textile industry. Cotton textile industry is an indigenous means परंपरागत इंडस्ट्री है जो एक लॉन्ग टाइम पीरियड से चली आ रही है और जिसका विकास मेनली अगर हम देखें तो इंडियन कैपिटल और एंटरप्रेन्योरशिप के द्वारा हुआ है। मीन्स कह सकते हैं हम कि कॉटन टेक्सटाइल सबसे पहली और मेन इंडस्ट्री थी। जितनी भी इंडस्ट्रीज इंडिया में जो सिचुएट की गई वो सभी कॉटन टेक्सटाइल के बाद में ही आई हैं। एट प्रेजेंट टाइम में वर्ल्ड में जितनी भी कॉटन टेक्सटाइल प्रोडक्शन है उसमें भारत का तीसरा स्थान है। रोजगार देने में तथा इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन की में जो सबसे बड़ी इंडस्ट्रीज में से कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री एक है। थर्ड पॉइंट इसमें आता है कि इस इंडस्ट्री में भारत की जितनी भी इंडस्ट्रियल कैपिटल का लगभग 16% है। मीन्स हम कह सकते हैं इंडस्ट्रियल कैपिटल मीन्स कि उद्योगों में जितना भी पैसा लगाया जा रहा है उसका 16% किसका है? कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री का। एंड इंडस्ट्रियल लेबर का 20%, यानी कि जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं उनमें से जो लेबर लगी हुई है इसमें वो कितनी है? 20%।
जो इस सेक्टर से जुड़ी हुई हैं। ये growth of textile industry in India. तो इंडिया में जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है उसकी जो शुरुआत हो चुकी थी वो बताया गया है लगभग 5000 ईयर्स पहले ही हो चुकी थी और एक कन्वेंशनल हैंडलूम इंडस्ट्री के रूप में हुई थी। सेकंड पॉइंट इसमें शो कर रहा है कि इंडिया की जो first successful modern cotton textile mill की स्थापना कवासजी डाबर के द्वारा 1854 में की गई। एंड मुंबई के अलावा Ahmedabad Indian cotton textile industry के डेवलपमेंट का एक अलग लैंडमार्क है, जिसमें शाहपुर मिल की स्थापना की गई 1863 में एंड कैलिको मिल की स्थापना की गई 1861 में। फोर्थ पॉइंट हमें टेक्सटाइल इंडस्ट्री के ग्रोथ को शो कर रहा है कि जिसमें बताया गया है कि 1880 में कॉटन टेक्सटाइल मिल्स जिनकी संख्या कितनी थी 58 से बढ़कर 1947 में हो गई 423। क्यों? क्योंकि इसमें इस टाइम पीरियड में वर्ल्ड वॉर्स था जिसने इंडस्ट्री के जो इनपुट्स को बढ़ा दिया था क्योंकि डिमांड ज़्यादा हो रही थी। एंड फिफ्थ पॉइंट दिखा रहा है कि 1947 में जब पार्टीशन हुआ तो भारत के पास 423 में से 409 मिल्स रह गई थी, क्योंकि टोटल जो हम देख रहे थे नाइनटीन फिफ्टी, अ, सॉरी, 1947 में कितनी थी, 423 थी, जिनमें से जब पार्टीशन हुआ भारत और पाकिस्तान अलग अलग हुए तो भारत के पास रह गई 409 मिल्स और इंडिया जो पाकिस्तान था उसके पास चली गई ओनली 14 मिल्स, जिनमें से जो 29% हम कॉटन प्रोडक्शन इंडिया में रह गया था। एंड 1998 में टोटल मिल्स हो गई थी 1782, जिनमें से हम बता सकते हैं पब्लिक सेक्टर की थी 192, कोऑपरेटिव सेक्टर की इंडस्ट्रीज़ थी 151 एंड प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्रीज़ थी 1439। And the seventh point is on 30 November 2011 cotton and human made fibre textile mills were total, यानी कि यहाँ पे हम क्या बता रहे हैं कि जो टोटल मिल्स कितनी हो गई 1946, और इन जो टोटल थी इनका 80% प्राइवेट सेक्टर में है और 20% पब्लिक एंड कोऑपरेटिव सेक्टर में आता है। तो ये कुछ पॉइंट थे जिनसे हमें शो हो रहा है कि जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो इंडिया में डे बाय डे कैसे ग्रो अप कर रही है। We will discuss about the location of cotton textile industry in India. तो भारत में कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री की लोकेशन को बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो प्रभावित करते हैं। जैसा कि हमने पहले भी क्या बात की थी कि कोई भी इंडस्ट्री हो उसके लिए वही फैक्टर्स मतलब सेम ही हैं, बेसिक फैक्टर्स। वैसे ही जो कॉटन टेक्सटाइल में बताए गए हैं जैसे raw cotton, power, labour, transport, market etcetera, कुछ पॉइंट्स बताए गए हैं कि जो इसकी लोकेशन को कैसे अफेक्ट करते हैं। जैसे इसमें फर्स्ट पॉइंट है humid climate is most important factor. क्यों? क्योंकि ह्यूमिड क्लाइमेट के कारण है ना जो धागा नहीं टूटता है और जो लॉन्ग स्टेपल की जो, अ, हमारे पास फाइबर होता है वो उसे, अ, जो कॉटन की प्रोडक्शन की जाती है वो एक अच्छी क्वालिटी की होती है। सेकंड पॉइंट है, इंडिया में कॉटन टेक्सटाइल की सबसे बड़ी मार्केट अवेलेबल है, क्योंकि इसके दो पॉइंट हम देख सकते हैं। फर्स्ट पॉइंट आता है कि ट्रॉपिकल क्लाइमेट है, कि ज़्यादा गर्मी होती है इसलिए कॉटन की डिमांड ज़्यादा होती है। सेकंड पॉइंट है लार्ज पॉपुलेशन। अब दोनों ही क्या कर रहे हैं कि कॉटन की जो डिमांड है उसको बढ़ाते हैं, इसलिए कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री ज़्यादा ग्रो कर रही है। थर्ड पॉइंट दिखा रहा है कि जैसे पहले हमने बात की थी कि मुंबई और अहमदाबाद इंपॉर्टेंट जो लैंडमार्क थे कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए, बट इनके साथ साथ है ना अदर इंपॉर्टेंट सेंटर्स भी प्रोवाइड हो गए, यानी कि आ गए, तो उनसे भी जो अमाउंट ऑफ कॉटन की जो प्रोडक्शन थी ना वो बढ़ गई है। जैसे इनमें हो सकते हैं कौन कौन से, सोलापुर, नागपुर, कोयम्बटूर एंड इंदौर। फोर्थ पॉइंट हमें दिखा रहा है कि जो इंडस्ट्री की लोकेशन है वो सभी सेंटर्स पर अवेलेबल हो रही है, यानी कि डे बाय डे इसके सेंटर्स बढ़ रहे हैं। उसका एक कारण हो सकता है कि वहाँ पे फेवरेबल मार्केट है, और सेकंड पॉइंट हो सकता है कि जो फेवरेबल ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल हो रही है, जिसके कारण ही है क्या जो लोकेशन है यानी कि जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी वो डे बाय डे बढ़ रही है। जब भी हम इंडिया का मैप देखते हैं, यानी कि कॉटन जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री के रूप में इंडिया का मैप देखा जाता है, तो उसमें हम देखते हैं कि जो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन है या जो सेंटर्स हैं वो कहाँ है, पेनिनसुलर रीजन में सबसे ज़्यादा है। उसका कारण है, जैसे फिफ्थ पॉइंट में हमें पता चल रहा है कि 1921 के बाद जो रेलवे का विकास हुआ यानी कि बढ़ोतरी हुई उसमें, तो उसने क्या किया कि जो पेनिनसुलर रीजन सेंटर्स थे लाइक कोयम्बटूर, मदुरई, बेंगलुरु, नागपुर, वडोदरा, इंदौर, सोलापुर को रेलवे ने क्या कर दिया कि रॉ मटेरियल, मार्केट, लेबर को इन न्यू सेंटर से कनेक्ट कर दिया, और इन न्यू सेंटर्स का डेवलपमेंट भी इसी के कारण ज़्यादा हुआ है। तो हम कह सकते हैं कि डेवलपमेंट ऑफ रेलवे ने भी जो कॉटन टेक्सटाइल को ज़्यादा इन्हेंस किया है। सिक्स्थ पॉइंट है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का, यानी कि हम इसमें बता सकते हैं कि 1933 के बाद में जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का डेवलपमेंट हुआ उसके बाद में कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री में भी रैपिडली डेवलपमेंट देखा जा सकता है, क्योंकि जो हम देख रहे हैं जो सबसे पहले हाथों से जो चलाए जाते थे यानी कि जो हैंडलूम्स थे उनको किसमें पावर लूम में कन्वर्ट कर दिया गया और हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी की मशीनों से ज़्यादा से ज़्यादा कॉटन के जो फाइबर है उसको प्रोडक्शन किया जाता है। इसमें हम एक एग्जांपल ले सकते हैं पयकारा डैम का जो तमिलनाडु में है, जिससे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल होने के कारण ही कोयम्बटूर, मदुरई और तिरुनेलवेली जैसे जो पॉइंट हैं यानी कि न्यू सेंटर्स हैं उनका भी इंडस्ट्री के रूप में डेवलपमेंट हुआ है। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे भी प्रोडक्शन कि जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री में कॉटन क्लॉथ की जो प्रोडक्शन की जाती है वो कौन कौन सी प्रोसेस होती है, यानी कि कौन कौन से उनमें सेक्टर्स होते हैं। तो इनमें तीन सेक्टर्स इंपॉर्टेंट होते हैं, mills, power looms and handlooms. तो फर्स्टली हम डिस्कस करेंगे मिल्स के बारे में कि कॉटन क्लॉथ की प्रोडक्शन में मिल्स जो कमी हुई है, यानी कि केम डाउन हुई हैं, जो प्रोडक्शन पहले मिल्स में ज़्यादा होती थी वो धीरे धीरे कम हुई है। तो जो हमें इस डेटा से पता चलता है कि फर्स्टली जो प्रोडक्शन होती थी वो 81% से अब हो रही है 3.3% ओनली। नेक्स्ट पॉइंट आता है पावर लूम्स का। यह सेक्टर टोटल क्लॉथ प्रोडक्शन का 82.8% प्रोड्यूस करता है, जो कि हम देख रहे हैं इंट्रिकेट डिज़ाइंस के साथ साथ वाइड वैरायटी ऑफ क्लॉथ को भी मतलब प्रोवाइड कर रहा है कि इतनी प्रोडक्शन कर रहा है कि जिसमें डिज़ाइंस भी बहुत सारे और वैरायटी भी अलग-अलग दे रहा है। नेक्स्ट इसमें आता है हैंडलूम्स। यह सेक्टर जो टोटल क्लॉथ प्रोडक्शन का 12.3% प्रोड्यूस करता है और जो 65 लाख पर्सन्स को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवाता है। नेक्स्ट हम डिस्कस करने वाले लोकेशंस। इंडिया में कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री की 4 सेंटर्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। First is Mumbai, after that Ahmedabad, Coimbatore and Kanpur. तो फर्स्टली हम मुंबई के बारे में डिस्कस करेंगे। मुंबई क्या है, महाराष्ट्र में आता है। तो first point is Mumbai is the largest centre in India, क्योंकि महाराष्ट्र की जो टोटल कॉटन मिल्स हैं वो कितनी हैं, 119 मिल्स हैं, जिनमें से 57 मिल्स मुंबई में हैं। इस तरह जो प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कॉटन की कर रही है, तभी मुंबई को कॉटन पॉलिश ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। नेक्स्ट जो सेकंड पॉइंट आता है इसमें कि जो टोटल प्रोडक्शन हो रही है ना इस इंडस्ट्री की, उसका 38% क्लोथ एंड 30% यार्न का प्रोडक्शन भी यही इंडस्ट्री कर रही है। तथा महाराष्ट्र के लगभग जो 3 लैक्स वर्कर्स को एंगेज्ड हैं इसमें, यानी कि उनको एम्प्लॉयमेंट दे रहा है ये सेक्टर। सेकंड आता है इसमें अहमदाबाद। अहमदाबाद गुजरात का लार्जेस्ट कॉटन प्रोडक्शन सेंटर है, क्योंकि गुजरात की टोटल मिल्स कितनी है, 118 मिल्स हैं, और जिनमें से अहमदाबाद में 67 मिल्स हैं। सेकंड पॉइंट है कि गुजरात के अदर इंपॉर्टेंट सेंटर्स भी हैं like Vadodara, Surat, Bharuch, Rajkot, Porbandar and Bhavnagar. Cotton textile industry के प्रोडक्शन में थर्ड पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है Uttar Pradesh. And most of the cotton textile industry has developed in the western part of Uttar Pradesh, like Kanpur. यहाँ पर कॉटन टेक्सटाइल प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा की जाती है क्योंकि यहाँ पर 14 मिल्स हैं कॉटन टेक्सटाइल की, और Kanpur is known as the Manchester of UP. And other important centres are Agra, Moradabad, Aligarh, Bareilly, Hathras and Varanasi. And fourth point is Tamil Nadu.
यहाँ पर कॉटन टेक्सटाइल की टोटल 439 मिल्स हैं और उनमें से 416 मिल्स स्पिनिंग मिल्स हैं, यानी कि जो यार्न का मैन्युफैक्चरिंग करती हैं। कोयम्बटूर तमिलनाडु का मोस्ट इम्पोर्टेंट सेंटर है, यहाँ पर 200 मिल्स हैं and it is known as the Manchester of Tamil Nadu. Next आता है जूट टेक्सटाइल। इंडिया जूट के प्रोडक्शन करने में और जूट गुड्स को एक्सपोर्ट करने में बांग्लादेश के बाद सेकंड पोजीशन रखता है। इन 2010 एंड 11 में भारत में 80 जूट मिल्स थी, जिनमें से ज़्यादातर हुगली रिवर के पास, अ, 98 kilometre long and 3 kilometre wide belt पर सिचुएटेड हैं। And first jute mill in 1855 में कोलकाता के नज़दीक रिशरा में लगाई गई थी। जूट इंडस्ट्री में 40 लाख फार्मर्स को जूट कल्टीवेशन करके रोजगार प्राप्त कर रहे हैं और 3.7 लाख वर्कर्स इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं। जूट टेक्सटाइल के बाद एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ में आती हैं शुगर इंडस्ट्रीज़। इंडिया में शुगर प्रोडक्शन का मेन सोर्स शुगर केन है एंड ट्रेडिशनली इंडिया में गुड़ एंड खांडसरी के जो प्रोडक्शन होती रही है। एंड मॉडर्न शुगर इंडस्ट्री की स्थापना ट्वेंटी सेंचुरी के फर्स्ट डिकेड में शुरू हो गई थी। इंडिया में वर्ल्ड का one by fourth part sugar cane means हम यहाँ पे बता सकते हैं 112 मिलियन टन शुगर केन की प्रोडक्शन की जाती है एंड 8% ऑफ शुगर का प्रोडक्शन होता है, यानी कि 8% में हम बता सकते हैं, ए, 2019 एंड 20 में जो टोटल प्रोडक्शन थी शुगर की इंडिया में वो थी 268.21 लाख टन। इसके बाद आता है development of sugar industry in India. Modern sugar industry का बेस यानी कि जो फाउंडेशन है वो 1903 में बिहार और यूपी में शुगर मिल्स के एस्टेब्लिशमेंट के बाद मानी जाती है। मीन्स हम यहाँ पे समझ सकते हैं कि शुगर इंडस्ट्री सबसे पहले यूपी और बिहार में लगी थी। इन 1931 में इंडिया में शुगर मिल्स थी 31, जिनमें से यूपी में थी 14 एंड बिहार में थी 12 mills and remaining 5 were in other parts of the country. And the third point is 1936 and 37 में शुगर मिल्स की संख्या बढ़कर 137 हो गई थी और अब यानी कि इस टाइम पे आके भारत शुगर के लिए सेल्फ सफिशिएंट हो गया कि अब उसे बाहर से शुगर जो इम्पोर्ट नहीं करनी पड़ेगी। जितनी शुगर की डिमांड थी इंडिया की शुगर प्रोडक्शन से ही पूरी हो रही थी इस टाइम पे आके। एंड 1952-51 में इंडिया में शुगर मिल्स हो गई थी 139, जिनमें से 11.34 लाख टन शुगर का प्रोडक्शन हो रहा था। एंड 2011 एंड 12 में शुगर मिल्स बढ़कर 560 हो गई थी और इस टाइम पे आके शुगर प्रोडक्शन 274.30 लाख टन हो गया। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं distribution of sugar industry. India में शुगर इंडस्ट्री को मेनली टू रीजन्स में डिवाइड किया जा सकता है, जिसमें फर्स्ट रीजन है North India and second is South India. North India में यूपी एंड बिहार मेन सेंटर्स माने जाते हैं and others are Punjab, Haryana, Rajasthan and Gujarat. And in South India Maharashtra and Tamil Nadu are the main producer and the others are Karnataka and Andhra Pradesh. अब हम देखते हैं शुगर इंडस्ट्री इन यूपी। यूपी में टोटल प्रोडक्शन जो होती है शुगर की वो है 105.62 लाख टन इन 2021 की बताई है हमने। और 2020 में जो प्रोडक्शन थी वो कितनी थी? 116.52 लाख टन। इंडिया में शुगर प्रोडक्शन में यूपी फर्स्ट रैंक पर है and this is the traditional producer of sugar. And UP के शुगर प्रोडक्शन को टू रीजन्स में डिवाइड किया जा सकता है। फर्स्ट है गंगा यमुना दोआब इन वेस्टर्न यूपी, जहां पर मेन शुगर प्रोडक्शन सेंटर्स हैं सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, गाजियाबाद, बागपत, शामली एंड बुलंदशहर। यहाँ पे एक क्वेश्चन अभी आप सभी से कि व्हाट इज़ दोआब? आपको आंसर पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मुझे आपके जवाब का इंतज़ार रहेगा। और अगर नहीं पता है तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको आंसर अवेलेबल है। And second region is Terai region in eastern part of UP. यहाँ पर मेनली शुगर प्रोडक्शन सेंटर्स हैं Lakhimpur Kheri, Gorakhpur, Deoria, Basti, Gonda, Sitapur, Bahraich and Ayodhya. Discuss about sugar production in Bihar. Bihar mid sixties तक second largest sugar production state था, बट अब यानी कि प्रेजेंट टाइम में जो इसकी रैंक है वो सिक्स्थ रैंक पर है शुगर प्रोडक्शन में। यहाँ पर 28 शुगर मिल्स हैं जिनमें से केवल 9 सेंटर्स ही ऑपरेट्स हैं। एंड शुगर प्रोडक्शन यहाँ पर अगर हम देखें तो वो है 122 lakh ton and sugar cane production है 129.95 लाख मिलियन टन। यहाँ पे हमने शुगर केन की बात की है।
एंड बिहार के मेन शुगर प्रोड्यूसिंग डिस्ट्रिक्ट हैं ईस्ट चंपारण, मधुबनी, पटना, दरभंगा एंड वैशाली। अब हम sugar industry in South India को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कशन करते हैं महाराष्ट्र का। महाराष्ट्र शुगर प्रोडक्शन में यूपी के बाद सेकंड पोजीशन पर आता है। पेनिनसुलर इंडिया में महाराष्ट्र स्टेट में sugar mills integrated cooperative system में मिलती हैं। एंड महाराष्ट्र इंडिया के टोटल शुगर प्रोडक्शन का वन थर्ड पार्ट प्रोड्यूस करता है और इंडिया की टोटल शुगर मिल्स का ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर मिलता है। यहाँ पर 119 टोटल शुगर मिल्स हैं, जिनमें से 87 मिल्स कोऑपरेटिव सेक्टर में आती हैं। एंड अहमदनगर इस स्टेट का लार्जेस्ट शुगर प्रोडक्शन सेंटर है। And other centres are Kolhapur, Sangli, Solapur, Pune, Manmad, Satara and Nashik. Maharashtra के बाद हम डिस्कस करते हैं तमिलनाडु। तमिलनाडु यानी कि इस स्टेट की जो शुगर प्रोडक्शन में जो पोजीशन है वो थर्ड पोजीशन है। एंड इंडिया के टोटल शुगर प्रोडक्शन का 8.3 परसेंट यही स्टेट प्रोड्यूस करता है। तो थर्टी टू मिल्स में से अधिकतर जो मिल्स हैं वो कोयम्बटूर एंड तिरुचिरापल्ली में सिचुएटेड हैं। एंड आफ्टर that Karnataka, यहाँ पर टोटल शुगर मिल्स थर्टी मिल्स हैं जो कि इंडिया के टोटल शुगर प्रोडक्शन का 8.1 परसेंट पार्ट प्रोड्यूस करते हैं। बे बेलगाम एंड मंड्या डिस्ट्रिक्ट यहाँ के highest concentration of sugar centres हैं and others are Bijapur and Bellary.
Okay guys, thanks for watching. I hope आपको टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्यूरीज हैं तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। रिमेनिंग पार्ट्स हम जल्दी ही अपलोड करेंगे और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करें and please subscribe my channel.